जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं बिल्कुल स्वस्थ होंगे। तो आइए आज हम लोग प्रैक्टिकल के कुछ प्रोसेस सीखते हैं। तो आज का ऑब्जेक्टिव है to determine molarity and strength of given KMnO4 solution by titrating it against M by twenty standard Mohr salt solution. ठीक है, तो ये ऑब्जेक्टिव को करने के लिए आपको क्या चाहिए, कैसे प्रोसीजर करेंगे, ये आप आज सीखते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, स्टैंडर्ड सोल्यूशन प्रिपेयर करना है। किसका करना है, मोहर साल्ट का करना है। कैसे करना है उसको हम वे करना आपको अलग वीडियो में आप बनाएंगे, लेकिन आज स्टैंडर्ड सोल्यूशन कैसे बनाते हैं और उसके हेल्प से किसी अननोन सोल्यूशन यानी KMnO4 का कैसे मोलरिटी और स्ट्रेंथ फाइंड करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 100 M L standard solution prepare करेंगे मोहर साल्ट का। तो आपको पता होगा मोहर साल्ट का केमिकल फार्मूला आप जानते होंगे, उसके फार्मूले या मोलर मास के हेल्प से हम एम बाई ट्वेंटी मोलरिटी के लिए 1.96 ग्राम अबाउट टू वे कर लेंगे। किस पर वे करते हैं आपको किसी अदर वीडियो में बता दूंगा। तो इस पर वॉच ग्लास पर हमने क्या किया है, 1.96 के ग्राम के आसपास वे कर लिया है। यानी जितना हमें मोलरिटी का बनाना है उसके अबाउट टू वे करके हम स्टैंडर्ड सोल्यूशन प्रिपेयर करेंगे। ठीक है, एग्जैक्ट करेंगे तो भी बन सकता है, उसके अबाउट टू वेट ले लेंगे तो भी बन सकता है। हमें बस स्टैंडर्ड सोल्यूशन बनाना है जिसका मोलरिटी नोन होता है, यानी ऐसा सोल्यूशन जिसकी मोलरिटी आपको पता हो, उसे बोलते हैं स्टैंडर्ड सोल्यूशन। तो हमने ये वे कर लिया है वॉच ग्लास पर। अब इसके हेल्प से, मतलब इस साल्ट को हम क्या करेंगे, डिजॉल्व करके स्टैंडर्ड सोल्यूशन बनाएंगे। कितना एमएल बनाना है, 100 एमएल। तो उसके लिए क्या करना है, आपको वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क चाहिए। वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क में एक मार्क लगा होता है, यदि आप इसको देख पा रहे हैं तो ये देखिए, ये राउंड में एक मार्क है जो 100 एमएल के कैपेसिटी को बताता है। तो उसके लिए क्या करना है, कैसे स्टैंडर्ड सोल्यूशन बनाना है, तो आपको लिए ऑपरेटर्स और रिएजेंट चाहिए जो मैं एक एक करके बनाने जा रहा हूँ। आप उसको अच्छे से विजुलाइज करिए और समझने का प्रयास करिए। क्या करते हैं, इस जो रिक्वायर्ड वेट ऑफ कंपाउंड है उसको हम वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क में ट्रांसफ़र करेंगे। कैसे ट्रांसफ़र करेंगे आपको आइडिया होना चाहिए, तो आप फनल की हेल्प से कर सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, फनल के हेल्प से इस साल्ट को क्या करेंगे, इसमें ट्रांसफ़र करेंगे। ट्रांसफ़र करने के लिए आपको इतना ध्यान रखना है कि ये पूरी तरह से साल्ट को ट्रांसफ़र करना है। तो साल्ट ट्रांसफ़र करने के लिए आप वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क में वाश वॉश बॉटल का यूज़ करके अब इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, कैसे कर रहा हूँ कि इस साल्ट को आपको क्या करना है, इसमें पहले ऐसे डाल देना है, जितना आए उस तरह से आ जाएगा। और यदि कहीं इस पर स्टिकी कर गया है, चिपक गया है, तो आप क्या करेंगे, वॉश बॉटल से इसको क्या करेंगे, साफ़ कर लेंगे। तो देखिए ये एक क्रिस्टल भी कहीं भी बाहर नहीं गिरेगा और आप कम्प्लीटली इसको क्या कर लेंगे, ट्रांसफ़र कर पाएंगे। तो ट्रांसफ़र करने के बाद वॉच ग्लास का काम हो गया तो आप दूर कर लेंगे, फिर फनल को आप अलग कर लेंगे। इसमें आपने क्या किया है, साल्ट ले लिया है, इसमें डिस्टिल वाटर थोड़ा सा ऐड है, उससे इसको क्लियर सोल्यूशन बनाने के लिए कि ये हाइड्रोलिसिस ना हो, इसके में क्या करते हैं, आधा टेस्ट ट्यूब लगभग दो तीन एम एल क्या कर लेते हैं, डाइल्यूट एच टू फोर ऐड कर लेते हैं ताकि ये हाइड्रोलाइज ना हो, यानी ये सोल्यूशन जो Mohr's salt का बनेगा वो कभी-कभी क्या होता है, हाइड्रोलाइज हो जाता है, कभी-कभी क्या ऑलवेज हो जाता है। इसलिए आप एसिडिक कर लेंगे, डाइल्यूट एच फोर ऐड कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हाइड्रोलाइज नहीं होगा, इससे आपका जो सोल्यूशन बनेगा क्लियर बनेगा, ट्रांसपेरेंट। अब इसमें क्या कर लेंगे, थोड़ा सा वाटर ऐड करके क्या करना है, इसको होमोजीनियस सोल्यूशन बना लेंगे। ठीक है, आपको 100 एम एल बनाना है, मैंने आपको मार्क दिखाया कि 100 एम एल बनाने के लिए मार्क तक आप वॉल्यूम को बनाएंगे, लेकिन उससे पहले आप क्या करेंगे, यदि बना लेंगे 100 एम एल तुरंत तो ये घुल नहीं पाएगा। तो होमोजीनियस बनाने के लिए आप क्या करते हैं, आप उसको देखिए सेक करते हैं। तो सेक करने के लिए ये तरीका है, या आप, आप अपने सीट पर भी क्या करते हैं, ऐसे सेक कर सकते हैं, ऐसे रखकर कॉपी पर या फिल्टर पेपर नीचे रखकर, तो ये क्या हो जाएगा, ये होमोजीनियस सोल्यूशन बन जाएगा। कोई भी क्रिस्टल जैसे नेकेड आई से दिखना नहीं चाहिए, मतलब आपका ऑब्जेक्टिव है होमोजीनियस सोल्यूशन बनाना। फिर क्या करेंगे, इसको 100 एम एल मेकअप करने के लिए आप डिस्टिल वाटर से इसको मेकअप करेंगे। तो देखिए मैंने क्या किया, साल्ट को डिजोल्व कर लिया, ये होमोजीनियस बन गया है। ठीक है, अब हम इसको क्या करेंगे, मेकअप करेंगे 100 एम एल तक, लेकिन 100 एम एल से पहले हम इसको क्या करेंगे, डिस्टिल वाटर का इसमें एडिशन रोक देंगे। क्यों? क्योंकि 100 एम एल से ज़्यादा हो जाएगा तो हम क्या कर पाएंगे, ये हमारा वॉल्यूम सही नहीं आ पाएगा, क्योंकि वॉश बॉटल से आप कंट्रोल नहीं कर पाएंगे अच्छे से। इसलिए आप क्या करेंगे, इससे पहले जो मार्क है उससे पहले एक दो एम एल पहले, अ, पानी जो ऐड कर रहे हैं रोक देंगे। फिर क्या करेंगे, आप ड्रॉप वाइज ऐड करेंगे। ड्रॉप वाइज ऐड करने के लिए आपके पास पिपेट है, तो पिपेट को क्या करेंगे, वॉश बॉटल को क्या करेंगे, ओपन करेंगे, ठीक है, या आप बीकर में भी वॉश पानी ले सकते हैं, डिस्टिल वाटर। तो यहाँ पर इसमें डिप करेंगे तो पानी क्या होगा, कैपिलरी रिएक्शन से या उसमें चढ़ जाएगा, प्रेस कर लेंगे। अब इसको क्या करेंगे, इसमें ऐड करेंगे कि आपका मार्क्स के ऊपर न जाए। तो आप देखिए यहाँ पर उंगली से होल्ड किए हैं, किस उंगली फिंगर से किए हैं, इंडेक्स फिंगर से। तो इसमें जब पानी लिए हैं तो ये वॉल्यूम इसका है, इसमें आप ऐड करते जाएंगे कि कितना ऐड करना है कि इसका वॉल्यूम क्या हो, उससे एक्सटेड एक्सीड न करें जो मार्क है। तो आप एक बार, दो बार, तीन बार में तो आप हैंडलिंग करना सीख जाएंगे तो ये कंट्रोल हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए हम इसको ऐड कर रहे हैं और ऐड करके क्या करना है, मेकअप करना है, कितना, 100 एम एल। ठीक है, जब ये 100 एम एल हो जाएगा इस तरह से, फिर उसको ये आपका स्टैंडर्ड सोल्यूशन प्रिपेयर्ड हो जाएगा। अच्छा, इसमें क्या करते हैं, लोअर मेनिस्कस यूज करते हैं। क्लियर सोल्यूशन के लिए लोअर मेनिस्कस लेते हैं और कलर्ड सोल्यूशन के लिए क्या करते हैं, अपर मेनिस्कस। ठीक है, ये मार्क्स अब ध्यान रखेंगे कि इससे ज़्यादा ना हो। यदि ड्रॉप ऐड करना है तो एक ड्रॉप ही ऐड करेंगे, फिर उसको पैरेलल रख के आंखों से पैरेलल देखेंगे। ठीक है, मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ।
ठीक है, अब इसको क्या करेंगे, यहाँ रखेंगे, पैरेलल हो जाए। अब इसको आप इससे पैरेलल देखेंगे, ठीक है। पैरेलल का मतलब ये आँख को इसके पैरेलल ले जाएंगे और देखेंगे कि मार्क्स तक है कि नहीं है। तो यहाँ पर एक, एक ड्रॉप कम है, तो इसको आप क्या करेंगे, फिर से इसको एक ड्रॉप ऐड कर दिया मैंने। अब ये क्या हो गया, मेकअप हो गया। देखिए ये लाइन के ऊपर आपका लोअर मेनिस्कस है, ये देखिए यदि आपको विजुलाइज हो रहा है तो जो मार्क है उसी के ये पास में है इसका लोअर मेनिस्कस, ठीक है, ये टच कर रहा है, ठीक है, यानी ये पैरेलल है जिसमें ये लोअर मेनिस्कस लाइन को टच कर रहा है, ठीक है। चलिए, तो आपका ये क्या हो गया, स्टैंडर्ड सोल्यूशन प्रिपेयर्ड हो गया, ठीक। स्टैंडर्ड सोल्यूशन बनने के बाद आपको क्या कर लेंगे, इसको फिर से क्या करेंगे, इसका स्टॉपर लगाकर इसको क्या कर लेंगे, होमोजेनियस फिर से, यानी आप इसको क्या कर लेंगे, सेक कर लेंगे इस तरह से। सेक करने के बाद इसको आप क्या कर लेंगे, इसको रिएजेंट बॉटल में क्या कर लेंगे, ट्रांसफ़र कर लेंगे। रिएजेंट बॉटल में क्या कर लेंगे, ट्रांसफ़र कर लेंगे। ट्रांसफ़र करने के लिए आप फनल का फिर से आप हेल्प ले सकते हैं, ठीक है। इसको वॉश कर लीजिएगा, ठीक है। अब इसमें इसको ट्रांसफ़र कर लीजिए। ऐसा क्यों, इसमें से हम पिपेट आउट क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि ये क्या है, ये इसका जो माउथ है लंबा है, इसमें से पिपेट आउट करते समय आपको कठिनाई हो सकता है, इसलिए आप क्या करेंगे, आपने क्या किया, रिएजेंट बॉटल में इसको ट्रांसफ़र कर लिया है। अब इस वॉल्यूमेट्रिक फ्लास्क का काम क्या था, स्टैंडर्ड सोल्यूशन को प्रिपेयर करना। तो आपने क्या किया, इसको प्रिपेयर कर लिया और इसको अब काम हो गया तो इसको दूर रख लेंगे अपने हैंड से ताकि ये टूटे ना। अब आपका ये रिएजेंट बॉटल में क्या है, स्टैंडर्ड सोल्यूशन है। अब इसके बाद का प्रोसेस क्या है कि अब इसमें से पिपेट आउट करना है 10 एम एल, किससे, पिपेट से, ठीक है। और उसको इंडेक्स फिंगर से क्या करना है, कंट्रोल करके ट्रांसफ़र करना है। किस में करना है, कोनिकल फ्लास्क में। ये क्या है ना, इसके ऑपरेटर का नाम क्या है, कोनिकल फ्लास्क। अब इसको इसमें पिपेट आउट करना है। कैसे पिपेट आउट करना है उसको ध्यान रखेंगे। और उससे पहले आप क्या कर लेंगे, ब्यूरेट में, ब्यूरेट स्टैंड में ब्यूरेट का लगाकर आप इसमें सेटअप करके KMnO4 लेंगे, ठीक है, और उसमें इसको फिल कर लेंगे up to zero, zero volume तक। और ब्यूरेट में आप जब KMnO4 भरें, ठीक है, तो उसमें एयर बबल नहीं होना चाहिए, ठीक है। और आप आ, एयर बबल कैसे रिमूव करेंगे वो भी देख लीजिए। देखिए जब मैं इसको फिल किया तो इसमें यहाँ पर नोजल के पास KMnO4 नहीं है, तो इसको KMnO4 नहीं है तो कैसे करेंगे, इसको मैनेज करने के लिए आप, ठीक है, ये आपका जो ज़ीरो से लेकर 25 एम एल यहाँ तक है मार्क लगा होता है, ठीक है, तो आप इसको इसको पूरा फिल करने के लिए क्या करेंगे, प्रेस तेज़ी के साथ क्या करेंगे, इसको प्रेस कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे इसका नोजल क्या हो जाएगा, नोजल से लेकर ये जीरो तक भर जाएगा। यदि नीचे आ जाता है तो उसको क्या कर लेंगे, फिर से इसको आप भर लेंगे ऊपर तक, ठीक है, तो जीरो हो जाएगा, ठीक है। जीरो करना है और लोअर मिनिस्कस, इसका अपर मिनिस्कस लेना है। क्यों? क्योंकि ये कलर्ड है, वो लोअर मिनिस्कस आपको क्लियर दिखाई नहीं देता है, ठीक है। तो देखिए मैं इसके पास ले जाऊँ, यदि आपको थोड़ा दूर से है तो मैं आपको ब्यूरेट ही आपके कैमरा के सामने ले जा रहा हूँ कि देखिए इसमें ये जीरो वैल्यू, ठीक है, ये देखिए ये जीरो है, ठीक है, जीरो से लेकर ये 25 एम एल का ब्यूरेट है, ठीक है, ये देखिए यहाँ तक 25 एम एल का है। इसके बाद नोजल है, नोजल का वैल्यू हम काउंट नहीं करते, लेकिन हम यहाँ पर रीडिंग करते समय इसी को, इसी के अंतराल में हम क्या करेंगे, इसको रीडिंग ले लेंगे। तो आपका ये ब्यूरेट एकदम सीधा होना चाहिए और Titration के लिए हम इसको कैसे हैंडल करते हैं ये आपको ध्यान से देखना है, ठीक है। तो अब क्या करना है, ब्यूरेट में जीरो तक वॉल्यूम क्या कर लिए हैं, ले लिए हैं। ये थोड़ा इसका ज़्यादा है तो इसको खींच क्या कर लेंगे, देखिए जब आप भर रहे थे तो उसमें दीवार से लगा हुआ है वो चीज़ आ जाता है, इसलिए देखेंगे कि थोड़ा सा दीवार से कम्प्लीटली आ जाए उसका, तब आप उसको नोट कर लेंगे जीरो, ठीक है। अब ये देखिए जीरो हो गया है। अब क्या करना है, स्टैंडर्ड सोल्यूशन से क्या करना है, पिपेट आउट करना है। कितना एम एल, टेन एम एल। कैसे पिपेट का आउट करना है, देखिए ध्यान से कि आप इसको सक करते समय ये सोल्यूशन पिपेट में चढ़ रहा है तो ध्यान देते रहना है कि ये आपके मुंह में न जाए। तो आप इसका जब खींच रहे होंगे तो ये वॉल्यूम इसका चढ़ रहा होगा, तो आप देखते रहेंगे और इस फिंगर से, इंडेक्स फिंगर से इसको यहाँ पर प्रेस कर लेंगे, दबा देंगे तो ये कंटेन हो जाएगा, यानी रुके, रुक जाएगा वहाँ तक जहाँ तक आप चाहेंगे। उसके बाद यदि ज़्यादा है तो इसको उंगली को ढीला करेंगे, प्रेशर रिलीज करेंगे तो वॉल्यूम क्या होगा, नीचे आएगा। और आपको कहाँ तक नोट करना है, इसमें भी एक निशान होगा, देखिए ये रिंग टाइप का है, निशान है, ठीक है, जो hundred M L, sorry ten M L के लिए ये यहाँ तक मार्क्स लगा होता है। तो आप कैसे शक करेंगे, देखिए। देखिए मैंने लाइन से ऊपर पानी ये खींचा और उसके बाद इसको फिंगर से क्या किया, प्रेस कर लिया। अब इसको मैं ढीला करूँगा तो ये जो वॉल्यूम ऊपर गया है जी, जी, लाइन से वो नीचे आएगा, देखिए, ठीक है। मैं धीरे धीरे रिलीज कर रहा हूँ प्रेशर, तो ये नीचे आएगा। यहाँ पे इसमें क्या है, क्लियर सोल्यूशन लोअर मेनिस्कस, ये देखिए लाइन पर आ गया, तो ये आपका टेन एम एल है। अब इसको क्या करेंगे, कैसे ट्रांसफ़र करेंगे, कोनिकल फ्लास्क क्या कर लेंगे, वॉश करके इसमें ट्रांसफ़र करेंगे। तो ट्रांसफ़र देखिए यहाँ पर ये वॉल्यूम आपने क्या कर लिया, ले लिया। अब इसमें नोजल के पास एक दो ड्रॉप यहाँ पर रह जाएगा, तो इसके बॉटम में, कोनिकल फ्लास्क के बॉटम में एक और दो बार टच कर लेंगे तो जो वॉल्यूम आना रहेगा आ जाएगा, आपको मुंह से ब्लो नहीं करके पास नहीं कराना है, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, ten M L standard solution आपने ट्रांसफ़र कर लिया। अब इसको क्या करना है, एसिडिक मीडियम में Titration कराना है। तो एसिडिक मीडियम में Titration कराने के लिए इसमें क्या करेंगे, आधा टेस्ट ट्यूब के आसपास क्या करेंगे, लगभग पाँच एम एल आप क्या करेंगे, इसमें एच टू एस फोर, कौन सा डायलूट एच टू फोर क्या करेंगे, ऐड करेंगे। किस लिए कर रहे हैं, एसिडिक मीडियम के लिए। और उस समय जब स्टैंडर्ड सोल्यूशन प्रिपेयर कर रहे थे उसमें किस लिए कर रहे थे, टू प्रिवेंट हाइड्रोलिसिस। तो आप क्या करेंगे, इसमें एस आधा test tube H two four add कर लेंगे एसिडिक मीडियम के लिए। फिर इसको आप टाइट्रेट करेंगे। Titration करने के लिए आप क्या करेंगे, देखिए स्टैंडर्ड सोल्यूशन है, डायलूट एच फोर है, ब्यूरेट में जीरो तक मार्क्स तक आपने क्या किया, KMnO4 में आपने क्या ले लिया है, इसमें आपने स्टैंडर्ड सोल्यूशन लिया है टेन एम एल और इसमें एसिड डाला है डायलूट एसिड फोर ताकि ये एसिडिक मीडियम रहे। अब इसको इसके क्या करेंगे, राइट हैंड में लेंगे, लेफ्ट हैंड में। अब इसके नोजल से होते हुए ये सोल्यूशन इस तरह से इसमें ड्रॉप ऐड एक एक एम एल, शुरुआत में इसको दो तीन बार रिपीट करना है ये प्रोसीजर। तो इसको क्या करना है, पहले इस स्टेप में आपको क्या करना है, आपको डायरेक्ट एडिशन करते जाना है और इसको सेक करते रहना है, ठीक है। एक एक एम एल ऐड करिए और सेक करिए, एक एम एल ऐड करिए सेक करिए, एक एम एल से ऐड करिए सेक करिए। तो जब ये पिंक कलर आ जाए और कांस्टेंट रह जाए, रुक जाए, जैसे आप देखें ऐड कर रहे हैं कि इसका पिंक कलर क्या हो रहा है, डिसअपियर हो जा रहा है, ऐड कर रहे हैं डिसअपियर हो रहा है, ऐड कर रहे हैं डिसअपियर हो रहा है। जब इसका डिसअपियर यानी जो पिंक कलर परमानेंट रह जाए तब तक इसको आप क्या करेंगे, ऐड करते जाएंगे और सेक करते जाएंगे इस तरह से, ठीक है। ये आपका रिएक्शन हो रहा है और ये KMnO4 Mohr salt से क्या हो रहा है, कम्प्लीटली रिएक्ट हो जा रहा है। और जैसे ही इक्विवेलेंट हो जाएगा KMnO4 और Mohr salt, तो इस कलर क्या हो जाएगा, पिंक परमानेंट रह जाएगा। तो देखिए इस ऐसा कलर आ गया और इस, इस पॉइंट पर जो पॉइंट इस वॉल्यूम में ब्यूरेट में दिखेगा उस वॉल्यूम को क्या कर लेंगे, नोट कर लेंगे, ठीक है। ब्यूरेट में जो वॉल्यूम आपको दिखे उसको नोट कर लेंगे। तो यहाँ पर वॉल्यूम जो दिख रहा है 9.1 दिख रहा है, ठीक है। तो ये वॉल्यूम क्या हुआ, जो KMnO4 ने Mohr salt को क्या किया, रिएक्ट किया। तो इस तरह से हम एंड पॉइंट को लेते हैं, नोट करते हैं, ठीक है। अब आप इस प्रोसीजर को तीन चार बार रिपीट करेंगे, कब तक कि जब तक कि आपके दो रीडिंग कांस्टेंट ना आ जाए, लगातार दो वैल्यू कांस्टेंट ना हो जाए। जैसे एक बार अभी आपने लगातार ऐड किया और पिंक कलर आ गया, तो जब ये नौ पर आ रहा है यानी नाइन पॉइंट पर, तो आप एट पॉइंट फाइव पर या एट पर क्या होंगे, रोक कंट्रोल करेंगे इसको, इसको क्या करेंगे, ब्यूरेट के जो एडिशन ज़्यादा कर रहे थे तो अब उसको ड्रॉप वाइज ऐड करेंगे और इसको चेक करते रहेंगे, ठीक है। तो ड्रॉप वाइज ऐड करते करते जब पिंक कलर आएगा तो उसको नोट कर लेंगे, तो वो आपका क्या होगा, एंड पॉइंट होगा, ठीक है। फर्स्ट टाइम आपको एक एक वॉल्यूम ऐड कर, एक एक एम एल ऐड करना है। जब आप सेकेंड टाइम करेंगे तो जो एंड पॉइंट के पास आपको कलर पिंक दिख रहा था उससे पहले आप सावधानी से ऐड करेंगे और ड्रॉप वाइज ऐड करेंगे तो वो एक्चुअल वैल्यू में आपको पता चल पाएगा, ठीक है। तो ये था आपका Titration कैसे परफॉर्म करते हैं। अच्छा, इसमें ये जो पिंक कलर आया है ये KMnO4 के कारण आया है। KMnO4 यहाँ पर एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, यानी कि रिएजेंट भी है और ये आपका इंडिकेटर भी है, सेल्फ इंडिकेटर है, ठीक है। तो ये आपका हो गया क्या आज का एक्सपेरिमेंट का स्टैंडर्ड सोल्यूशन प्रिपेयर किए, स्टैंडर्ड सोल्यूशन से आपने बनाया, Mohr's salt का बनाया और इसको Titration परफॉर्म किया, ठीक है। ओके, तो वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइए कमेंट करके। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।